सिवान के कुरिंटीन सेंटर में एक यूवक की मौत के बाद इस्थानिय लोगों ने सड़क को जाम कर दिया है बड़ी खबर जीले के गुरिया कोटी थाना चेतर के सीसाई से आ रही है जहां एक यूवक की कुरिंटीन सेंटर में मौत हो गई है जिसके बाद इस्थानिय लोगों ने सड़क को जाम कर दिया है आपको बता दे कि सीवान के कुरिंटीन सेंटर में ये तीसरी मौत है इससे पहले भी दो लोग की मौत हो चुकी है बड़ी बात यह है कि किसी को भी अस्पताल और इलाज की सुवदा नहीं मिल सकी जिसके वज़े से उनकी मौत हो गई मामले में मिली जनकारी के अनुसार गोरिय कोठी सिसई मध विद्याले में बने कॉरिंटीन सेंटर पर सरीवार की रातरी एक प्रवासी की मौत हो गई जो सिसई का स्थानिय निवासी बताय जा रहा है वहीं सूतरों से मिली जनकारी के अनुसार वो सक्स को बीती रात पेट में दर्द हुआ जिसके बाद कॉरिंटीन सेंटर में तैनात कर्मियों ने इस पर ध्यान नहीं दिया इसका इलाज नहीं करवाया गया जिससे उसकी मौत रात में ही हो गई सुब जैसे ही इसकी भना के स्थानिय गरामीडों को लगी भारी तदात में गरामीड कॉरिंटीन सेंटर पर जुट गए और बवाल करना सुरू कर दिया और स्टेट हाइवे तीहतर को पूरी तरह से जाम कर दिया फिलहाल मौकेप और गोरिया कोटी के वीडियो दलबल के साथ पहुँचकर मामले को सुलजाने का प्रियास कर रहे है पर चाहिए और चाहिए और चाहिए और लोगों को खाने-पिने का रहने का विवास्ता चाहिए और कुछ नहीं चाहिए residual इस से साइ से आंहें कुल